दोस्तों ये हमारे यूट्यूब चैनल सुख्राज मिशिनरी नानिकना मिशिनरी अनवोल मिशिनरी गुर्किनित मिशिनरी में और अनवोल एक्सपोर्ट में आपका सुवागत है दोस्तों जो मैं आज एक नया बीगनिस जो है बहुत बड़िया बीगनिस में आपको दिखाने जा रहा हूँ और मारी जो वीडियो है दोस्तों इनको दब के शेयर करा करो और सिस्क्राइबर करा करो और शुरूर से लेके खीर तक दिख्या करो और आपको इसमें बहुत सारी नौलइज मिलेगी, हमारे पास हर टाइप का परड़क्ट है, हमारे पास हर टाइप की मशीन मिलती है, यह देखें, मशीनों की खान है हमारे पास, मशीने हैं, बहुत तरह की मशीने हैं, कोई भी मशीन ले सकते हो आप, हमारे पास पूरा एक ए जैसे चार इंची वाला, वो सुग्रिव वाला है, अदींची से लेकर तीनी ची तक , आगे दो इंची वाला मशीन है, वूर्फन ग्रंडर मुंद करत है, यह सभी मशीन जितनी है, जैसे एक पार्टी ले रही है, और इस साहत्त में एक कॉपी वाला औटमाट फुली आप मशीन कहीं से भी जहां मी देख रहे हो वीडियो देख रहे हो वहां से मारे नीचे नंबर है वर्टसम में और यूटूब में नंबर पे आप वर्टसम पे जाके उसमें जो भी जानकरी चाहिए यह देख सकते हो और वहां से बुकिंग करा सकते हो और दयान से देखना किना कानल में पैसा डालो और बुकिंग करा ऑएक अफ़ते बाद वान मीख में जब आडर करते हो शचिन दिस्पैच हो जाती है वहां जीनर जा के जैजी इन को ह待ए यह को इन वार हिक्रिक्शैन के पूरा झाल मुच्च के भी मुच्चर होके चैनल के अड़ेम बाफिटी कितना बड़िया वायर स्टैंड है यह देखिए यह वायर स्टैंड इसको बोलते है किरे वायर स्टैंड एक किरे वायर स्टैंड कोई नहीं देता साथ में वो दूसरा ढंडे वायर रोल लखना बहुत मुश्किल होती है इसमें ऐसा है कि इसमें टेड़ा करके इसको वायर र इसका कोई अक्स्रा चार्जी नहीं हम लेंगे यह मशीन के साथ आपको गेरे वाला वायर स्टेंड फ्री में देंगे एक मशीन लगेगा पॉल्शिंग लगेगा ग्रेंडर लगेगा यह देखिए दोस्तों कितना बड़ी आप इनस कितनी बड़ी हम दे रहे हैं और बनके बाइर निल बनके नीची से गिरता जा रहा है बस हमने कुछ नहीं करना इसमें काम जादा एक रोल वायर स्टेंड में रखके वायर का लगा देना है मिशीन में तो आटमेटिक बनके निकलता जाएगा जैसे मैं वीडियो में दखा रहा हूं आपको देखो वायर स्टेंड उसता सा तो बड़ा रोल वी लगा सकते हो रोल लगाकं के वायर डालो ऑटमेटिक बनके की निगलता जाएगा फुल्य आटमेटिक मिशीन ओर जैसा कि भी मुर्ग बनेगा जेampsा ब्लेकर आधी कि मिशीं नियुद्य के पुरी आटमेटिक मिशीन इसमें र commentary जो वाला जो सिर्व होता है जिपसन स्क्रीव जिसको बोलते हैं यह इसमें स्क्रीव बन जाता है है इस वाले में आटोमेटिक है यह फुली आटोमेटिक पूरी पशीर है यह वाइबरेटर सिस्टम हम लगा के देते हैं साथ है लेटर्स टकनोलोजी यह लेटर्स टकनोलोजी का वाइब्रेटर है जेते पहले ओल्ड मॉडल पहले बनाते हैं भी कई लोग को तोकरी वाला देते हैं हम तोकरी नहीं देते वाइब्रेटर देते हैं वाइब्रेटर से एक आदमी लिवर कम लगती है इसमें सेंसर लगा रहता है जब भी यह उसका फिल हो जाता है पूरा आट यह इसमें एक बंदा लिवर कम लगेगी जचिए अप्टों अधर से स्क्रू आएगा इदर तूरी ड़ी में चूरी ड़के आपमेटिक अधर आएगा इसमें water cooler विए water चलता है इसमें कटिंग वर लगा के बाटर पानी चलता और दोस्तों यह देखिए कितना बड़िया बीजिनिस कितनी बड़िया बरीया मुशी में हैं दोस्तों आप कोई भी बीजिनस करना चाहो हमारे से एधर आके अमरी सर में हमारा देखना अंडस्टी का बार की फोटो द आपको मिशीने दखाएंगे हम सबी और बुकिंग कराओ एक अफ़ता दास दिर में मिशीने मिलेगी हम आपके घर मिशीने ट्रांस्वोर से बेजेंगे वहां स्ट्रॉल करा के देंगे जुरा आपको कोई चिंता वाली जुरूर नहीं है आपने इसा लगाना है हमारा काम है आपको शटिंग करके देंगे बहुत बढ़ी आदीने सट करके देते हैं यह जिखिए पार्थी बहुत सारी जूर जूर से पार्थी आल ओवर इंडिया है अच्पोर्ड भी होती है हमारी मिशीने बहुत अरी यह मिशीन आगी यह पॉल्शिंग दाम है यह ग्रेंटर मिश करने के लिए इसको ग्रेंट करना परता है एक दिन में दो दिन बाद कभềnवी तोड़ा सा मिशीन निए और कि दो इंची में आधि शब्री नें तक बनाएंगा। बहुत मिशीन के िर्पना दो एंची तक भी तक बनाएंगा। यह देखिए इसका क्यग्न को भी के फिनिश है। और इसका भी जैके जो भी मशीन है चाहे वायर नेला लिया है सबी का वायर स्टैंड फ्री फ्री में साथ में यह वायर स्टैंड हम इसका कोई एक्स्राइब नहीं लेते यह वायर स्टैंड गेरे वाला यह गेरे वायर स्टैंड कोई औि ये देखिए और ये ग्रेंटर मुण कीजोगो है नाने का नाम मिशिनरी कंपनी है नान नाम कोई और नाम भी महारा रख सकता है ये सिसमें मिशिनरी कंपनी में जरूर देखो और सुखराज मिशिंरी साथ में जरूर देखो और अब भी जब इधार अमरीसर में आते हो फैक्री विजेट पर्थ आ के मारी जैसेशंगे शुमें वीडियो में देहता है उस नुखOn èreं का फृ diesel वीयू जो है फृ Corin तो वी सौल्व करा देते हैं इसलिए आप मारी वीडियो आपने पूरी अंत तक देखा है आपका धन्यवाद दोस्तों सबसे पहले मैं आपको हेडर की बीटेट दखाने लगा हूं आप देख सकते हैं वायर का रोल लगा हुआ है आटमेटिक जो आपने वायर फीड कर देने हैं machine ने और MoleumatikATOR हेडर में सबसे पहले screw बनता है उसमें head बन जाएगा, और स्क्रूव बन जाएगा थ्रेडिंग नेक्स मशीन में डलती है जैसे मैंने आपको बताया पहले देखो इसके बाद बनके स्क्रूव गरता जाना है इसके बाद यह जाएगा पॉलिशिंग ड्रम की वीडियो दिखाता हूं कि देकी पॉल्शिंग ड्रम की वीडियो ऐगी पालशिंग रम में पहले इससको अपने डिसरीश मिनिट इसको दस मिनिट आपने उसको लकडी परदाइं लकड़ी का परादा डालके इसका जो आईल होगा वाईल र्मूव हो जाएगा अब देख सकते हैं इसको आईल रिमूव होके निकल गया यह अब यह आईगा रोल थ्रेड में यह वाइबरेटर सिस्टम लगा हूए इसमें जैसे अपने स्कूरू डाला है यह ऑगे म는 जाएंगे बढ़ेंगे अब देख सकते हैं घाव स्क्रीव घूम रहे हैं जैसे अब आगे अागे हैं जैसे कुर्माय से लाइन में बर कर पूरे हो गए है पीश एलाइटर जाए है जैसे लाइन में कर बर जाएगा पूरे स्क्रू बर जाएंग तो पीशे वाइबरेटर बंद हो जाएगा जैसे स्क्रू आगे से खतम होएंगे वाइबरेटर आटो स्टार्ट हो जाएगा खुद दी इतके हमने मशीन स्टार्ट कर दी अभी इसमें भी बस आपने स्क्रू इसमें वाइबरेटर में डालना है फुली आटमेटिक मिशीन ने खुद काम करते रहना है लोकि इसमें लेबर की बहुत कम जुरूरत होती है एक स्किल्ड आदमी हो एक हैलपर हो तो सारी मिशीन से उपरेड कर लेता है खुद दी फुली आटमेटिक पर स्क्रू बनके अब निकलता जा रहा है इसमें आपका हैटर में हैटर बन गया पॉलिशिंग ड्रम में पहले इसका और रिमूव हो गया पॉलिश भी हो गया साथ में और टूडी भी डल की यह त्रेड भी डल गया अब देख सकते हैं बहुत इजी परसेस है फुली आटमेटिक मेशीन है कोई भी आटमी चला सकते है इसको बहुत इजी परसेस है यह कुछ आपको मैं रिनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ यह देखी जैसे रिनिंग सैटप लगा हुआ है पूरा कंप्लीट इसने 10-20 मिशीन लगा हुए है यह और सैटप लगा हुए है इसमें भी आप देख सकते हैं कितने हैडर लगे हैं कितने रोल थ्रेड लगे हुए है लगी पूरा कंप्लीट सैटप लगा है वो लोगों ने इतना इसका डिमांड होती है इस क्रीव कि कि लोगों ने 10-20 बिस मशीन लगा लगा हुए है अब देख सकते हैं यह ड्रेवल श्कूरू बना हुआ है कितने बड़ी है क्वालिटी कितनी कौन्टी में बनता है ये रोज ये देखे रोल त्रेड में भी ड्रैवल स्क्रू बनके निकल रहा है ये देखो आप ये ड्रैवल स्क्रू है लगी पूरा कम्प्लीट प्लांट लगा हुआ है इसमें अपने इसने ही ट्रीटमेंट प्लां ड्रम गूम रहा है तो स्कूर्व जैसे बनके रोल त्रैट से बनकर आएगा लेक्प ब्लैकोटिंग करनी है आपने इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको बीच मिनिट आदा गंटा गुमाना है नीचे से हीट से वह हीट भी हो जाएगा हीट होने को पाद उ जैसे चैमिकल के चैमिकल में डालेंग बाद ड्रैयर में आएगा तो इसको कितना बड़ी है ब्लैक कोटिंग भी हो गया उसका ड्रैयर में पानी निगल गया हाड भी हो गया और ब्लैक तो यह देखिए आप यह लॉम्ट एलाइसे स्क्रू मशीन बनके आए तो ऐसा देखता इसके बााद हम डालेंगे इसको एसीड बै कि को सबसे पहले एक वरी जो बन और फ़ास हो गया है ड्रम में उसको को ऑप तो यह निकाल दिया बस निकाल के इसको एक बारी फिर से पानी के पानी में साफ करके इसको जो जिंक बैरल होता है ड्रम होता है जिसमें होएगा उसमें डाल देना है अब यह देखता देखो दिखाऊंगा मैं आपको यह देखिए इन्होंने जो पेले जिंक हुआ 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 है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो आइसीड में डाल के लाए हैं उसको इसमें डाल देंगे स्क्र्यू को इस जिंक किया हुआ निकाल दिया है इनोंने और जो दूसरा जो फिर से जिंक करना है वो ड्रम में डाल देंगे यह दो आप यह पहले जिंक हुआ उसको निकाल दिया है अब जो जिंक होना है उसको डाल देंगे अंदर यह देखिए आप एक ड्रम की कैपसेटी 50 kg की capacity होती है एक ड्रम की इसको आदा गंटा इसी में जो chemical होता है जिंक इसमें देखो पीशे प्लेट लगी हूँ यह जिंक प्लेट तो आदा गंटा यह ऐसे गूमता रहेगा आदे गंटे में 50 kg माल जिंक कर देता है अगर आपने सिर्फ जिंक कोटिंग करनी है तो यह सिर् अगर आपने सिर्फ जिंक करनी है तो इसको आपको गोल्डन कोटिंग करनी है तो इसको आपको गोल्डन कोटिंग करनी है तो इसको आपको गोल्डन कोटिंग करनी है तो गोल्डन कोटिंग करनी है तो गोल्डन कोटिंग करनी है तो गोल्डन कोटिंग में डालेंगे वो उस्क्रूब बनके रैडी हो जाता है ऑब देखे जोब देख दूर में डाल करो इसको बहु domट Ne कि एदेखें अनों ने बुरी में डाल देना है तो इसको हो मार्केट में सेयर कर सकते हो बहुत इजी परचैसब कोई भी आदमी लगा सकता है इसको और और वीडियो युटूब में और बुझत कर सकता है उसमें चाहिए सकता कर काजờ HOR हमारी बृडि déjà cd ओट आप पीजन शाहिए गरप सकते हैँ दोस्तों इस शॉइल म्यों करें निशन इस डिए देखने का बोटय दन्यावाद आप दोस्तों आप आपको इस बिजने से जुड़ी कोई भी इंप्रमेशन चाहिए तो आपको मसे कमेंट करके भी पूर सकते हैं। दोस्तों इस बिडियो में इतना ही। उमीद करता हूँ कि आपको बिडियो जुरू पसंद आई होगी तो प्लीज बिडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहने बिजनेस आडियास पहुचे सबसे पहले आपके पास।